अहमदाबाद स्थित कई स्मारकों को अहमदशाह के शासन के शासन से संबद्ध करने वाले अनेक अप्रकट भ्रांतिकारी वर्णनों के होते हुए भी बहुत से सूत्र हैं जो सिद्ध करते हैं कि वे इमारतें उसको उसके द्वारा निर्मित नहीं थी, केवल उपयोग में व्यवहार में लाई गई थी। अहमदाबाद की प्राचीन प्राचीर में घर घिरे हुए नगर का घनी बस्ती वाला क्षेत्र अभी भी भद्रा का कहलाता है। यह संस्कृत शब्द है जिसका अर्थ मंगलप्रद है। इस नाम के पड़ने का कारण यह था कि यह नगर मंदिरों से भरपूर था। वे सभी मंदिर अब मस्जिदों में बदल दिए गए हैं। अन्य सभी नगरों की तुलना में अहमदाबाद में आज मस्जिदें ही मस्जिदें हैं। प्राय इस प्रत्येक कुछ सौ गजों के अंतर पर ही एक मकबरा या मस्जिद है। सबसे बढ़कर बात यह है कि वे सभी आलंकारिक राजपूत शैली में हैं। अहमद शाह के शासनकाल में अहमदाबाद की मुस्लिम जनसंख्या अत्यंत अत्यंत अल्प थी, इसलिए यह असंभव ही था कि अपनी प्रजा के इतने अल्पांश वर्ग के लिए सारी नगरी भर में कोई शासक मस्जिदें ही मस्जिदें बना दे और न ही वह मस्जिदों और मकबरों को हिंदू मंदिरों की शैली पर बनवा सकता था। हिंदू स्थापत्य कला से अगाध और एकनिष्ठ प्रेम करने वाला कोई भी व्यक्ति अहमद शाह की भांति न तो मंदिरों को नष्ट भ्रष्ट करेगा, न उनको मस्जिदों में बदलेगा और न ही मनुष्यों को लूटेगा अथवा उनका नरसंहार करेगा। अहमद शाह ने तो जल्लाद का कार्य किया था। और और भी बात है, यदि उसने मूल रूप में मस्जिद बनवाई होती तो भद्रा नाम का पुराना हिंदू नाम प्रचलित होने की अनुमति उसने कभी न दी होती। भद्रा क्षेत्र में पहुँचने के लिए तीन दरवाजे नाम से पुकारे जाने वाला ऊँचा तीन मेहराबों वाला प्रवेश द्वार स्वयं ही आलंकारिक हिंदू शैली में है। इसके स्थापत्य की तुलना समीप समीपस्थ डभोई और मोढेरा के हिंदू स्मारकों से की जा सकती है। तथाकथित जामा मस्जिद। जामा मस्जिद नाम से पुकारे जाने वाली अहमदाबाद की प्रमुख मस्जिद पुरातन भद्रकाली मंदिर था। वही नगर की आराध्य देवी का स्थान था। द्वारमंडल से लेकर अंदर पूजा स्थल तक हिंदू कला कलात्मकता की दिग्दर्शक विषम संगीत संगत राशि है। मुख्य प्रार्थना स्थल में पास पास स्थित लगभग सौ से ऊपर खंभे हैं जो केवल हिंदू देवियों के मंदिर में होते हैं। वास्तविक असली मूल रूप में मस्जिदों को मस्जिदों के प्रार्थना कक्ष में एक भी खंभा नहीं होता क्योंकि सामूहिक नमाज के लिए खुला प्रांगण चाहिए। पूजा गृह के गवाक्षों में गड़े हुए प्रस्तर पुष्प चिन्ह है जो।
नित्यभ्यास लूटे हुए और परिवर्तित स्मारकों के संबंध में मुस्लिम मुस्लिमों की ओर से हुआ ही करता था। इस विशाल मंदिर का एक बड़ा भाग अब कब्रिस्तान के रूप में उपयोग में लाया गया है। संगतराशी से पुष्प, जंजीर, घंटियाँ और गवाक्षों जैसे अनेक हिंदू लक्षण स्पष्ट दिखाई देते हैं। देवालय की और दो आयताकार चोटियाँ में से एक को बिल्कुल उड़ा दिया गया है, जैसा कि उन्मत्त मुस्लिम विजेताओं द्वारा नगर में प्रथम बार प्रविष्ट होने से होने के अवसर पर ही हो सकता था। अहमद शाह के द्वारा भीषण तबाही के पश्चात जो भगदड़ मची, उसमें उजड़े और देखभाल से वंचित मंदिरों के अलंकारिक प्रस्तरखंड अभी भी अहमदाबाद के आम रास्तों पर आधे गड़े पड़े हिंदू कलाकृति वाले बड़े बड़े पत्थर जो भवनों से गिरा दिए गए थे, अब भी धूल से आच्छादित और उसी में समाये पड़े हैं। एक ऐसा ही फलक तथाकथित जामा मस्जिद के सामने महात्मा गांधी मार्ग पर स्थित जन शौचागार में इस्तेमाल किया गया है। इस तथाकथित जामा मस्जिद के संबंध में एक बड़ी महत्वपूर्ण घटना 1964-65 में घटी। मैंने अपने एक लेख में यह सिद्ध किया था कि जामा मस्जिद कहलाने वाली अहमदाबाद कर्णावती उर्फ राजनगर की वह इमारत प्राचीन नगर देवता एवं राजदेवता भद्रकाली का मंदिर था। मेरे इस प्रकार के लेख ईस्वी सन 1964 के आसपास कुछ मासिकों में प्रकाशित होने के कुछ समय पश्चात अहमदाबाद के केसी ब्रास क्रांतिचंद्र ब्रदर्स नाम की एक दुकान पुरानी होने के कारण उसके स्वामी ने उसे गिरवाकर इसी स्थान पर एक ऊँची हवेली खड़ी करवा दी। तथाकथित जामा मस्जिद के निकट ही यह हवेली इस तथाकथित मस्जिद से ऊँची हो गई। हिंदुओं से एक नया विवाद आरंभ कर देने का एक अच्छा अवसर मुसलमानों को मिल गया। अहमदाबाद के तथाकथित जामा मस्जिद के विश्वस्त ने केसी ब्रदर्स कांतिचंदन ब्रदर्स पर न्यायालय में दावा दाखिल किया कि उन्हें उनकी नई हवेली गिरवाने का आदेश दिया जाए। बड़े चिंतित होकर केसी ब्रदर्स इस संकट से हवेली बचाने का उपाय हितचिंतकों से पूछने लगे। किसी ने उन्हें बताया कि पूरा पु ना ओक नाम के कोई इतिहास तज्ञ है, जिनके कथनानुसार अहमदाबाद की जामा मस्जिद प्राचीन काल में भद्रकाली का मंदिर था। तब उन्होंने मेरा पता ढूंढकर मुझे पत्र द्वारा अपनी कठिन समस्या से अवगत कराया। मेरे सुझाव पर केसी ब्रदर्स ने अपने वकील के द्वारा प्रतिवाद का उत्तर न्यायालय में प्रस्तुत किया। उसमें कहा गया था कि जिस इमारत को मुसलमान मस्जिद कह रहे हैं, वह एक अपहृत हिंदू मंदिर होने के कारण मुसलमानों का उस भवन पर कोई अधिकार ही नहीं प्राप्त होता। अतएव केसी ब्रदर्स की हवेली गिराने का प्रश्न ही नहीं उठता। यह उत्तर मुसलमानों को पहुँचते ही मुसलमानों ने।
तुरंत अपना दावा वापस ले लिया। उन्हें डर यह पड़ी कि यदि यह दावा चल पड़ा तो केसी ब्रदर्स की हवेली गिराना तो दूर ही रहा, मस्जिद कहलाने वाली इमारत ही हाथों से निकल जाएगी। जो लोग ऐसा पूछते हैं कि यदि ताजमहल, लाल किला आदि इमारतें हिंदुओं की सिद्ध हो जाती है तो उसके साथ उसके लाभ ही क्या है, उन्हें ऊपर लिखे केसी ब्रदर्स के उदाहरण से यह जान जान चाहिए जान जाना चाहिए कि सत्य का शोध कभी व्यर्थ नहीं जाता। ऐसी खोज से विविध अज्ञान प्रकार के लाभ हो सकते हैं। उनमें से एक ब्यौरा ऊपर दिया गया है। दिल्ली वाली जामा मस्जिद। पुरानी दिल्ली स्थित जामा मस्जिद भी अपहृत हिंदू मंदिर है। इब्न बतूता, तैमूरलंग आदि मुसलमानों ने ही साफ साफ लिखा है कि वह मंदिर था। तथाकथित कुतुब मीनार, लाल किला, जामा मस्जिद आदि भारत भर की इमारतें चून गए गेरुए रंग के पत्थर की बनी है। यदि गेरुए रंग के कपड़े पहना हुआ व्यक्ति हिंदू संन्यासी होता है तो क्या गेरुए रंग के पत्थर में बनी इमारत हिंदू मंदिर नहीं होगी? इस्लामी इमारतें या तो सफ़ेद चूने की होती है या हरी। गेरुआ तो ठेठ हिंदू ध्वज का रंग है। अतएव स्थान स्थान और नगर नगर के हिंदू जागृत होकर अपने अपने प्राचीन मंदिरों एवं धर्म क्षेत्रों का कब्जा मांगे। उदयपुर। मेवाड़ में ने महाराणाओं के नेतृत्व में पाशवी इस्लामिक आक्रमणों का जो डटकर विरोध किया वह प्रशंसनीय है। तथापि इससे पाठक या श्रोतकों को यह समझना उचित नहीं होगा कि इस्लाम का प्रवेश मेवाड़ में नहीं हुआ या मेवाड़ में इस्लाम की छाप कहीं दिखाई नहीं देती। प्राय भारत में ऐसा एक भी प्रमुख नगर या देवस्थान नहीं बचा है जो इस्लाम ने नष्ट भ्रष्ट न किया हो। प्रत्यक्ष उदयपुर में इसके कई उदाहरण देखे जा सकते हैं। इतना ही नहीं, अपितु हिंदुओं की ही लापरवाही, अज्ञान और मूर्खता के कारण इस्लाम के पंजे और चंगुल में जो जो हिंदू स्थान फंसते गए उन्हें कुछ ही समय में इस्लाम निर्मित स्थान ही समझा जाने लगा। हिंदू इतिहासकार, सरकारी अधिकारी और पुरातत्ववेत्ताओं की यह बड़ी भूल है। इसके असंख्य उदाहरण हैं। इस्लामी प्रचार को सत्य मानकर छीने हुए हिंदू स्थान इस्लाम निर्मित भवन समझने की भूल हिंदू लोग लगातार करते आ रहे हैं। इस संबंध में उदयपुर का एक उदाहरण देखिए। उस नगर के पिचोला सरोवर में जग जगमंदिर द्वीप है। वहाँ महाराणा जी के प्रसाद बने हुए हैं। वहाँ भला मुसलमानों का क्या काम? मुसलमानों का तो वहाँ कोई संपर्क भी नहीं होना चाहिए। किंतु वहाँ भी इस्लाम का अस्तित्व है। इस द्वीप पर एक प्राचीन शिव मंदिर में एक सूफी कपूर बाबा का चिल्ला यानी बैठने का स्थान बताया जाता है।
कपूर नाम तो हिंदू है, वह कोई स्थानिक हिंदू साधु रहा होगा, इसलिए इसका आश्रम शिव मंदिर से जुड़ा हुआ था। किंतु शहजादा खुर्रम शाह शाहजहाँ ने जब महाराणा का आश्रय मांगा तो सुरक्षा के लिए उसे उस द्वीप पर ठहराया गया। उस समय इस्लामी प्रथा के अनुसार खुर्रम के मुसलमान सरदार दर, दरबारी और नौकर चाकरों ने आश्रय के लिए कृतज्ञ होने के बजाय गुंबद पर चाँद का कलश लगा दिया और साथ साधु कपूर के आश्रम को फकीर का चिल्ला कहना आरंभ कर दिया। तब से मूर्खता से लोग इन इमारतों को शाहजहाँ द्वारा बनाई गई इमारतें समझते हैं। ऐसा अन्याय और अंधेरे ऐतिहासिक भवनों के मूल निर्माताओं के संबंध में पग पग पर दिखाई देता है। अतएव सत्य इतिहास के जो भी भक्त हो उन्हें यह समझना आवश्यक है कि भारत की ही नहीं बल्कि विश्व में जितनी भी विख्यात इमारतें हैं या या प्राचीन ऐतिहासिक स्थान है वे इस्लाम निर्मित नहीं है। आरंभ से इस्लाम की यह प्रथा रही है कि दूसरों की इमारतों पर कब्जा करना और कुछ पीढ़ियों के पश्चात यह कहना प्रारंभ करना कि वे भवन मूलतः मुसलमानों ने ही बनवाए। झूलते स्तंभ। कुछ स्मारकों में ऐसे स्तंभ हैं जो विलक्षण इंजीनियर कौशल के अद्भुत नमूने हैं। यदि कोई दर्शनार्थी इन स्तंभों में से किसी की ऊपरी मंजिल पर चढ़कर अपने दोनों हाथों से इस स्तंभ की खिड़की को पकड़ ले, कुछ क्षण बार बार पकड़कर इसको छोड़ दे तो उसे विचित्र अनुभूति यह अनुभूति यह होगी मानो उसके नीचे स्तंभ का भाग हिल रहा हो। सहोदर स्तंभों में जाने वाला कोई भी दर्शनार्थ इसी बात का अनुभव करेगा। इंजीनियरिंग कौशल का यह वह विरला नमूना और अहमदाबाद की अधिकांश तथाकथित मस्जिदों में मिलने वाला उत्कृष्ट दीवारों में चौकोर छेद का प्रकार सभी के सभी हिंदू स्थापत्य प्रतिभा का परिणाम है, क्योंकि ये सब तथाकथित मस्जिदें और मकबरे पूर्वकालीन मंदिर पूर्वकालीन हिंदू भवन है। इस प्रकार की इमारतें तो थोड़ा धक्का लगाने पर झूलती है। भारत में कई स्थानों पर है। उदाहरणार्थ महाराष्ट्र प्रांत के जलगांव जिले के महसवे और फरकांडे नाम के दो देहातों में प्राचीन देवालयों के मीनार और दीप स्तंभ हिलाने पर झूलते हैं। पंजाब के गुरदासपुर नगर में भी ऐसा झूलने वाली एक इमारत है। प्राचीन स्थापत्य कला के संस्कृत ग्रंथों में झूलने वाले भवन या स्तंभ बनाने का रहस्य कहाँ लिखा है, इसका शोधन होना चाहिए। प्रगत समझने समझे जाने वाले यूरोपीय स्थापित स्थपति स्वयं इस प्राचीन भारतीय कारीगरी।
पर बड़ा आश्चर्य प्रकट करते हैं। अहमदाबाद कर्णावती के झूलने वाले मीनारों की इमारत का तीन अंग्रेजों ने रहस्य ढूंढना चाहा। उनमें से एक व्यक्ति ने एक मीनार को पकड़कर खूब हिलाया तो दोनों मीनारें ऐसी हिलती रही जैसे धरती कंपन से डगमगाती रही डगमगाती है। अन्य दो साथी बीच के आंगन में छत पर लेट गए। उन उनका अनुमान था कि एक मीनार हिलाने पर उसकी लहरें छत वाले आंगन से दूसरी मीनार के लिए तले पहुंचकर उसे कंपित करती होगी। तथापि छत के आंगन में लेटे उन दोनों व्यक्तियों को उनके पीठ पीठों के तले आंगन से कोई ऐसी कोई लहरें दौड़ने का अनुभव नहीं हुआ। धार धार संस्कृत नाम है। यह नगरी प्राचीन काल में समृद्धशाली साम्राज्य की राजधानी थी, इसलिए इसमें अनेक मंदिर और राजप्रसाद थे। इनमें इनमें से अधिकांश अब मस्जिदों का रूप धारण किए खड़े हैं। उनकी बाह्याकृति ही सभी को यह विश्वास दिला देगी कि इनका मूलो मूलोद्गम मंदिरों के रूप में हुआ था। इससे भी बढ़कर बात यह है कि इस बात का लिखित प्रमाण भी उपलब्ध है। धूल में आच्छादित और दीवारों में गड़े हुए पत्थरों पर संस्कृत भाषा में साहित्य उत, उत्कीर्ण है। एक सुस्पष्ट उदाहरण इस उस स्मारक का है जो छद्म रूप में कमाल मौला मस्जिद कहलाती है। कुछ वर्ष पूर्व जब उस भवन का कुछ अंश उखड़कर नीचे गिर गया पड़ा तब उसमें प्रस्तर फलक दिखाई पड़े जिन पर संस्कृत नाटकों के पृष्ठ के पृष्ठ उत्कीर्ण किए पर भरे पड़े थे। अब यह सत्य प्रस्थापित हो चुका है कि सरस्वती कंठ भारन कंठाभरण नामक स्मारक संस्कृत साहित्य के अनूठे पुस्तकालय के रूप में था। यह पुस्तकालय इस दृष्टि से अनूठा था कि इसमें जो साहित्य संग्रहित था वह नश्वर कागजों पर न होकर प्रस्तुत प्रस्तर फलकों पर उत्कीर्ण था। यह उदाहरण इतिहास, पुरातत्व और वास्तुकला के विद्यार्थियों को इस बात के लिए प्रेरित करने की दृष्टि से पर्याप्त होना चाहिए कि वे उन सभी मध्यकालीन स्मारकों की सूक्ष्म सूक्ष्म रूप में जांच पड़ताल करें और जो आज मकबरे या मस्जिद के रूप में घोषित है। निश्चित है कि खोज से अवश्य ज्ञात हो जाएगा कि ये प्राचीन राजपूत मंदिर और राजप्रसाद है। मराठवाड़ा विश्वविद्यालय की मूर्खता। महाराष्ट्र के मराठवाड़ा प्रदेश में एक नगर है जो प्राचीन काल में हिंदू राजनगरी होने से कटकी कहलाता था। उसकी प्राकृत रूप खड़की बना। शाहजादा औरंगजेब मुगल राज्य का सूबेदार बनकर उस नगर में दो बार रहा।
तब से खुशम खुशामदकारों ने कटकी उर्फ खड़की को औरंगाबाद कहना प्रारंभ किया। भारत स्वतंत्र होने पर भी वही पराया नाम उस नगर से चिपका है। वहाँ से देवगिरी का किला लगभग सात मील दूरी पर है। हिंदू प्रथा में राजधानी के नगर को किसी किले का संरक्षण अवश्य होता था। उसी आधार पर देवगिरी और कटकी का अटूट संबंध था। उसी नगरी से न केवल एक पराया नाम चिपका है, अपितु एक झूठा कपोल कल्पित इतिहास भी उस नगर पर मढ़ दिया गया है। वर्तमान सरकार छाप इतिहासकार निराधार ही पढ़ते पढ़ाते रहते हैं कि अहमदनगर हिंदू नाम अंबिका नगर के इस्लामी राज्य का मुख्यमंत्री हबशी मलिक अंबर ने खड़की नगर बसाया। मराठवाड़ा विश्वविद्यालय का इतिहास विभाग भी आँख मूंदकर यही झूठी बात दोहराता रहा रहता है, जब स्वयं मलिक अंबर कहीं नहीं कहता कि खड़की नगर उसने बना बसाया। अनेक बाजारों में बिका हुआ वह एक गुलाम था जो मध्ययुगीन उथल पुथल, मार काट और विश्वासघातों के कुचक्र में भाग्यवशात निजामशाही का महामंत्री बना। किंतु नगर बसाना क्या हँसी मजाक है? और क्या एक वर्ष में नगर बनाया बसाया जा जाता है? और वही उसके खट कटकी खटकी यह संस्कृत नाम क्यों देता? उस नगर में ताजमहल के ही नमूने पर बना एक प्राचीन विशाल शिव मंदिर है। उसमें तहखाना, अनेक मंजिलों और सैकड़ों कक्ष है। इस्लामी आक्रामकों ने उसके अंदर एक झूठी कब्र बनाकर इस उस इमारत को बीवी का मकबरा कहना आरंभ कर दिया। तब से एक अफवाह यह है कि औरंगजेब ने दिल दिलरस बानो नाम की मृत बेगम को वहाँ गाड़ कर वह भवन रचा, अतएव उसे बीवी का मकबरा कहते हैं। दूसरी किंवदंती यह है कि उसके पुत्र महमूद आजम ने माता के स्मारक में वह इमारत बनवाई। यदि ऐसा होता तो अम्माजान की कब्र कहने कहते, न कि बीवी का मकबरा। तीन सौ वर्ष यही दो अफवाहें थी, किंतु 1972 में वही वही के शिक्षा महाविद्यालय के एक प्राध्यापक शेख रमज़ान ने एक प्रबंध लिखकर वहीं के विश्वविद्यालय से पीएचडी पदवी पाई। उस प्रबंध में यह प्रतिपादित है कि वह इमारत न तो औरंगजेब ने बनवाई और न ही आजम ने, अपितु दिलरस बानो ने अपने ही जीवनकाल में बड़े शौक से घाट के छह लाख रुपए खर्च कर वह विशाल इमारत अपने प्रेत के लिए विश्राम एवं विराम स्थान हेतु बनवाई। औरंगाबाद विश्वविद्यालय के इतिहास विभाग ने सोचा कि एक इमारत जो भिन्न भिन्न दो मुसलमानों ने बनाई समझी जाती थी, वह यदि एक तीसरा कोई मुसलमान प्राध्यापक लिखता है कि किसी चौथे मुसलमान की बनाई है तो भला हमें इसमें क्या आपत्ति हो सकती है। अंततः अंततोगत्वा वह इमारत है तो किसी मुसलमान की ही। ऐसी अवस्था में वह एक नित्य मिलने-जुलने वाला परिचित मुसलमान प्राध्यापक दो-तीन वर्ष लगाकर एक मोटा सा प्रबंध लिखकर प्रस्तुत करता है तो उसे पीएचडी दे दे डालने में किसी के बाप का क्या बिगड़ जा सकता है? किसी प्रबंध पर ऐसे बावले प्रकार से किसी विश्वविद्यालय द्वारा पीएचडी की उपाधि दे डालना एक विश्व एक विश्वविद्यालय के लिए कितनी लज्जा एवं मूर्खता की बात है। इस पर रोष और विरोध प्रकट करने वाला मेरा पत्र वहाँ के दैनिक लोकमत में ट्वेंटी थ्री सितंबर नाइनटीन सेवेंटी टू के अंक में छापा गया, छापा था। उसमें मैंने यह आह्वान दिया आह्वान दिया था कि तथाकथित बीवी का मकबरा एक अपहृत हिंदू इमारत है। यदि हिम्मत हो तो किसी सेवानिवृत्त न्यायाधीश की अध्यक्षता में औरंगाबाद विश्वविद्यालय एक परिसंवाद आयोजित करे, जिसमें मेरे विरोध में वे चाहे कितने चाहे जितने इतिहासकार खड़े करें, फिर देखते हैं किसकी जीत होती है। विश्वविद्यालय चुप बैठ गया।